फ़स्बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्रायर जग है जैना ज्वेलर्स, आबुलेन, मेरत बड़े बेवफा हैं ये हुसन वाले पर तेरी बात कुछ और है हम यह गाना गुनगुना रहे हैं इसलिए क्योंकि एक बार फिर वो मुख्यमंत्री याद आ गए जो बेहत अल्प समय तक ही मुख्यमंत्री सीट संभाल सके और इस पद ने उस पर बैठे शक्त से बेवफाई कर दे या आफ यू कहें कि मुख्यमंत्री सीट पर काबिज होने का दम भरने लैंवाले देवंद्र से भी कुर्सिदी ने वेवफाई कर मुख्यमंत्री से बहुमत साबित करने से पहले ही उन्हें मुख्य मंत्री पत छोड़ना पड़ा साथ ही उन्होंने अपना नाम उन अल्प समय के लिए मुख्य मंत्री बनने वाली लोग की फेरिस्त में भी शामिल कर लिया दूसरी बार वह केवल 80 घंटे ही मुख्य मंत्री बने रह सके देवेंद्र के अलावा अनेक नाम ऐसे हैं जो मुख्य मंत्री की कुर्सी तक जैसे तैसे पहुँचे तो लेकिन हालात वे समीकर कुछ ऐसे बने कि वहे इस कुर्सी को संभालने तके और देखते ही देखते कुर्सी उनके हाँ से छिटक गई आज हम बात करेंगे ऐसे ही इराजमेताओ की जो बेहत कम समय में ही मुख्य मंत्री की कुर्सी गवा बैठ है फिलाल बात करते हैं देवेंद्र फड नवीश की अपना पिष्टला पांस साल का कारेकाल उन्होंने बड़ी शिद्दत से पूरा किया पांस साल के कारेकाल के दोरान उनकी सहयोगी पार्टे शिव सेना ने कई बार उन्हें परेशानी में डाला लेकिन देवेंद्र मुस्कुराते हुए अपना कारेकाल पूरा कर गया जहां तक शिवसेना की बात रही तो वह भाचपा के साथ महाराष्ट में सत्ता में भी रही और विपक्ष की तरह वेवार भी करती रही अब चुनाव हुए तो दोने दलों ने यानी भाचवावे शिवसेना ने एक साथ चुनाव लड़ा बहुमत नहीं मिला लेकिन सबसे बड़े दल के रूप में वही उभर कर सामने आए मुख्यमंत्री पद को लेकर बात बिगड़ी और यहां तक बिगड़ी कि 30 साल पुराने दोस्त अदावत पर उतर आए मही देविंद्र पड़नविस जिस अजीद पवार को जेल भेजने की बात कर रहे थे उन्हें लेकर बेहधी नाट के अंदाज में मुख्यमंत्री सीट पर काबिज हो गए हाला कि जिस तरीके से भाचवा ने मारास्ट पर काबिज होने का ताना बाना बुना उससे भाचवा की छवी पर जरूर जोड़ा डेंट लग गया है राज़िपाल की भूमी का पर भी कई सवाल लग गये हैं आईए पर देविंद्र पड़नविस को जो अजीद पावार को जेल में चक्की पिसिंग की बात कर रहे थे पर बाद में जिसे डिप्टिस सीएम बना कर खुद सीएम बन बैठे पासा पल्टा और मामला सुप्रीम कोट चला गया सुप्रीम कोट ने फ्लोर टेस्ट का आदिस्तिया तो भाचपा को ये समस्ते दे न लगी कि फ्लोर पर वे बहुमत साबित नहीं कर पाएंगे लिहाजा पहले डिप्टिस सीएम अजित पावार और इसके बाद देवेंद्र फ़र्ड नेविस ने मुख्यमंत्रिपत से इस्तिफा दे दिया इस सारे घटना करम का एक लाब अजित पावार को यह हुआ कि सिचाई विभाग के बसेचा से जोड़े नौ मामलों में डिप्टिस सीएम बनते ही उन्हें क्लीन चिट मिल गई विपक्ष का यही आरोप है कि इसका डर दिखा कर खी भाजपा ने अजित को अपने साथ लिया था यही डर चुनाव से ठीक पहले शरत परवार को भी दिखाये गया था दरासल महारास्ट राज्य सहकारी बैंक घुटाले में उन्हें एडी ने नोटी जारी किया था सरकार बन गई है और सक्ता के केंदर में शरत पावार आ गए है आज खबर यह भी है कि शरत ने अजीत को माफ कर दिया है संभवत है उन्हें मंत्री मंदल में भी लिया जा सकता है अब बात करते हैं ऐसे मुक्खे मंत्रियों की जिन्होंने बेहद अल्प समय ही मुक्खे मंत्री पत सभाला इनमें सबसे उपर नाम आता है जगदंबी का पाल का उनका मामला बेहद अनुखा है दरह सब राज्येपाल रोमेस भंडारी ने तकालिन कल्यान सिंग सरकार को बरखास कर 21 फरवरी 1908 में को जगदंबी का पाल को उत्रप्रदेश के मुख्य मंत्री पत्की सपद दिला दी अगले देहिं राज्येपाल के इस फैसले को है कोट में चुनोती दी गए और कोट में उनके कारेकाल को विधी शुन्ने घुशित कर दिया जगदंबी का पाल को सुप्रीम कोट से भी कोई राहत ने मिली इस तरह है वहें सीम तो बने लेकिन कारेकाल रिकॉर्ड में उनका नाम दर्ज नहीं हो सका दूसरा नाम है यदिरुपा का 17 माई 2018 को करनाटक के सीम पद की शपतली लेकिन फ्लो टेस्ट में बहुमत साब इतना हुपा नहीं कारण उन्हें 19 माई 2018 को पसी इस्तिफा देना पड़ा इस तरह है वहें मातरत 55 घंटे ही मुख्यमंत्री रह पाए देविंद्र सिप 80 इसके बाद नाम आता है सतीष पुर्शाथ सिंग का 28 जन्वारी 1968 को बिहार के सीम पद की सपतली लेकिन पांस दिन बाद ही उन्हें समिकर्ण ऐसे बने कि हैं पड़ छोड़ना पड़ गया जारखंट के राज्यपाल ने जामूमो पुर्मुख सिबू सोरेन को अल्पमत में होते हुवी 2 मार्श 2005 को सरकार बनाने का नियोता दिया फ्लोर टेस्ट में बहुमत नहीं जुटा पाने के कारण 10 दिन बाद यानी 12 मार्श 2005 को मुख्य मंत्री पत से उन्हें स्तीफार देना पड़ा बाद में भाजवानिये अपने दलों के साथ मिलकर महासरकार बनाई इसके लावा कौंग्रेस के वरिष्ट नेता S.C. मारक मेघ्याले में मात्र 13 दिन ही मुख्य मंत्री पत पर रह पाए 27 वरवरी 1978 से 10 मार्श 1988 तक मुख्य मंत्री रहे इसके लावा 24 दिन तक मुख्य मंत्री पत पर विराजमान रहने वाली जानकी रामचंदन को मुख्य मंत्री M.J. रामचंजर के निधन के बाद पार्टी विधाय को ने निता चुनते हुए राज़बाल को समर्तर पत्र दिया था इस तरहे 7 फरवरी 1988 को जानकी रामचंजर तमिल नाडू की मुख्य मंत्री बन गई लेकिन बहुमत साबित ना कर पाने के कारण मार्थ 24 दिन में ही उन्हें मुख्य मंत्री बन छोड़ना पड़ा इसके लावा बीपी मंडल कॉंग्रेस से खिचुड़ी पका कर बिहार में एक फरवरी 1968 को मुख्य मंत्री बने लेकिन महज 31 दिन ही सरकार को बचा पाए और दो मार्च 1968 को उन्हें भी मुख्य मंत्री पद छोड़ना पड़ा वहीं केरल के सी एच मुख्य मंत्री मात्र 51 दिन ही मुख्य मंत्री के रूप में सत्तापर का बिज रहे लेकिन एक दिसम्बर 1989 को उन्हें मुख्य मंत्री पद गवाना पड़ा है। आज इस कड़ी में बस इतना ही। देखते रहें ये फास्ट बाइट डॉटी।